दर्शकों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का न्यूस दिनन में मुलाकात हमारी फैसला आपका लेकिन उस फैसले से पहले आज हम आपके साथ बात करने जा रहे हैं पंजाब की राजनीती के बारे में जहां पर एक बहुत दिल्चस्प मुकाबला एक ऐसा मुकाबला से 63 सीटों को अपने पास रखा हुआ है वहीं लोक इंसाफ पार्टी को भाजपा ने चार सीटे दी है वहीं शिरुमनी अकाली दल सयुक्त को 14 सीटे हिस्से में आई है इसके आगे अगर हम बात करें तो भाजपा का एक मजबूत बंदन माना जा रहा था कैप्टन पार्टी पंजाब लोक कॉंग्रेस को भाजपा ने 36 सीटे हिस्से में दी है दिल्चस्प मुकाबला जहां एक महीने दो महीने पहले तक पंजाब में भाजपा के वजूत को भी खत्रा था इस समीक अरण ने पंजाब की राजनीती में इस सर्दी में भी गर्माहट पैदा कर दी है भाजपा जो कि हाशिये पर खड़ी थी लेकिन अब उमीद लग रही है कि भाजपा भी इस चुनावी मैदान में कुछ ना कुछ जरूर ऐसा करेगी जो सब को चौकाने वाला होगा दर्शकों आगे की जानकारी आगे का विशलेशन और अपडेट्स के लिए आप सभी दर्शकों का धन्यवाद आप सभी दर्शकों का धन्यवाद